Hello friends, welcome back to Mansistudychannel. दोस्तों आज है 16 सितंबर 2023 और 16 सितंबर 2023 से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं आज की क्लास में सारे क्वेश्चन को कवर करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगी, तो आप लोग पूरा क्लास बहुत ध्यान से देखिएगा। और दोस्तों ये क्लास आपकी मॉर्निंग सुबह सेवन ए एम पे डेली लाइव आती है, आप सभी लोग सुबह सात बजे इस क्लास के लिए तैयार रहा करिए, इससे आपकी तैयारी बेहतर होगी। चलिए देरी ना करते हुए आज के पहले क्वेश्चन पर आते हैं। आज का पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है, किसे हाल ही में नैसकॉम के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? Who has been recently appointed as the vice president of NASSCOM? First option है सिंधु गंगाधरन, सेकंड ऑप्शन है राजेश नाबियार, थर्ड ऑप्शन है अनंत माहेश्वरी, फोर्थ ऑप्शन है नंदन नीलेकणी। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number A, Sindhu Gangadharan ji को नैसकॉम के उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। चलिए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। सिंधु गंगाधरन जो S A P labs India में वरिष्ठ उपाध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक के पद पर और एस ए पी उपयोगकर्ता सक्षमता के लिए भी जिम्मेदार हैं। इनको the National Association of Software and Service Companies NASSCOM का उपाध्यक्ष नामित किया गया है। अपनी नई भूमिका में वह भारत की टीच एड पहल को आकार देने में मदद करने के लिए भारत और जर्मनी में कई वर्षों में हासिल प्रौद्योगिकी और कॉरपोरेट नेतृत्व में अपने व्यापक अनुभव का उपयोग करेंगी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, एक दिवसीय मैचों में दस हजार रन बनाने वाले छठे भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं? Who has become the sixth Indian batsman to score 10,000 run in one day matches? First option है विराट कोहली, सेकेंड ऑप्शन है रोहित शर्मा, थर्ड ऑप्शन है रविंद्र जडेजा, फोर्थ ऑप्शन है लोकेश राहुल। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, एक दिवसीय मैचों में दस हजार रन बनाने वाले छठे भारतीय बल्लेबाज कौन बन गए हैं?
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number B Rohit Sharma ji. Rohit Sharma एक दिवसीय मैचों में दस हजार रन बनाने वाले छठे भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय कप्तान रोहित शर्मा ने कोलंबो में श्रीलंका के खिलाफ एशिया कप 2023 सुपर फोर मैच के दौरान 10,000 वनडे रन पूरे किए। रोहित शर्मा ने इस प्रारूप में अपनी 241वीं पारी के दौरान छक्के के साथ 23 रन बनाने के बाद यह उपलब्धि हासिल की है। 36 वर्षीय शर्मा इस मुकाम को पार करने वाले छठे भारतीय बल्लेबाज बन गए हैं और पारी खेलने के मामले में विराट कोहली के बाद दूसरे सबसे तेज बल्लेबाज बन गए हैं। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, भारत और सऊदी अरब निवेश मंच की पहली बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? In which city has the first meeting of India and Saudi Arab investment forum been held? First option है मुंबई, सेकेंड ऑप्शन है हैदराबाद, थर्ड ऑप्शन है नई दिल्ली, फोर्थ ऑप्शन है कानपुर। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर सी, नई दिल्ली में। भारत और सऊदी अरब निवेश मंच की पहली बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं हम लोग। पहली बार सऊदी अरब निवेश फोरम की बैठक 11 सितंबर 2023 को नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। इसमें दोनों देशों के नीति निर्माताओं, व्यापारियों ने भाग लिया और सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, आईसीटी, उद्यमिता, रसायन, ऊर्जा और उन्नत विनिर्माण के क्षेत्र में सहयोग के लिए 50 से अधिक समझौता ज्ञापन और समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए हैं। यह बैठक 2019 में सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस और प्रधानमंत्री सलमान बिन अब्दुल अजीज की भारत यात्रा के बाद आयोजित की गई थी। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किसके द्वारा नई दिल्ली में किसानों के अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का उद्घाटन किया गया है? Who has inaugurated the first global symposium on farmers right in New Delhi? First option है नरेंद्र सिंह तोमर, सेकेंड ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, थर्ड ऑप्शन है अमित शाह, फोर्थ ऑप्शन है द्रौपदी मुर्मू।
बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number D Draupadi Murmu. Draupadi Murmu के द्वारा नई दिल्ली में किसानों के अधिकारों पर पहली वैश्विक संगोष्ठी का उद्घाटन किया गया है। चलिए अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ेंगे। राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू ने किसानों के अधिकारों पर चार दिवसीय वैश्विक संगोष्ठी का शुभारंभ पूसा नई दिल्ली में किया। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने समारोह की अध्यक्षता की है। इस अवसर पर विभिन्न श्रेणियों में 26 पादप जीनोम संरक्षक पुरस्कार किसानों व संगठनों को प्रदान किए गए हैं। इस मौके पर राष्ट्रपति ने प्लांट अथॉरिटी भवन का उद्घाटन किया व पौधों किस्मों के पंजीकरण के लिए ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस देश ने नई सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी को लॉन्च किया है? Which country has launch the new strategic nuclear attack submarine? First option है उत्तर कोरिया, सेकेंड ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका, थर्ड ऑप्शन है इंडोनेशिया, फोर्थ ऑप्शन है कजाकिस्तान। जल्दी से बताइएगा दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर ए उत्तर कोरिया। उत्तर कोरिया देश ने नई सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी को लॉन्च किया है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। उत्तर कोरिया ने अपनी पहली परिचालन सामरिक परमाणु हमला पनडुब्बी लॉन्च करके सुर्खियां बटोरी, जिसका नाम पनडुब्बी नंबर 841 है और इसका नाम उत्तर कोरियाई नौसेना के पूर्व कमांडर हीरो किम कुन ओके है। लॉन्च समारोह उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन की उपस्थिति में हुआ, जहां उन्होंने अपने नौसैनिक बल में इस नए जुड़ाव के महत्व पर प्रकाश डाला है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट 2023 में बासठवें संस्करण का मेजबान शहर कौन सा है? Which is the host city of the 62 edition of Subroto Cup International Football Tournament in 2023? First option है दिल्ली, सेकेंड ऑप्शन है गुरुग्राम, थर्ड ऑप्शन है बेंगलुरु, फोर्थ ऑप्शन है ये सभी।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। दिल्ली, गुरुग्राम, बेंगलुरु, इन तीनों देशों में यह संस्करण मेजबान किया गया है दोस्तों। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को देखते हैं। सुब्रतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल टूर्नामेंट भारत की सबसे पुरानी नेशनल इंटर स्कूल फुटबॉल प्रतियोगिता अपने बासठवें संस्करण में इतिहास बनाने के लिए तैयार है। भारत के सिलिकॉन वैली बेंगलुरु को इस प्रतिष्ठित आयोजन के लिए मेजबान शहरों की सूची में जोड़ा गया है। इससे पहले दिल्ली और गुरुग्राम में आयोजित होने वाला यह टूर्नामेंट 19 सितंबर से 23 अक्टूबर 2023 तक तीन स्थानों पर आयोजित किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस प्रसिद्ध राजनीतिक कार्टूनिस्ट का हाल ही में निधन हो गया है? Which famous political cartoonist has passed away recently? First option है मोहित चौहान, सेकेंड ऑप्शन है अर्जुन पंडित, थर्ड ऑप्शन है अजीत निनान, फोर्थ ऑप्शन है किशन लाल। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स वह है हमारा option number C Ajit Ninan. Ajit Ninan राजनीतिक कार्टून कार्टूनिस्ट का हाल ही में निधन हो गया है। चलिए इसके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ेंगे अब। प्रसिद्ध राजनीतिक कार्टूनिस्ट अजीत निनान का अड़सठवें वर्ष की आयु में निधन हुआ है। अजीत निनान को उनके योगदान के लिए व्यापक रूप से मान्यता मिली, जिसमें इंडिया टुडे पत्रिका में प्रसिद्ध सेंट्रिस्ट श्रृंखला और टाइम्स ऑफ इंडिया में निनन्स वर्ल्ड शामिल हैं। अपने राजनीतिक कार्टूनों के अलावा निनान बच्चों के साहित्य में अपने काम के लिए जाने जाते थे। 1980 के दशक की अप, उनकी प्रिय कृतियों में से एक थी जासूस मूंछ वाला। क्या थी दोस्तों? जासूस मूंछ वाला और उसका कुत्ता पूंछ, जो युवा पत्रिका टारगेट में छपी थी। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, किस आईटी आईआईटी के शोधकर्ताओं ने मिट्टी के कटाव की पहली राष्ट्रीय स्तर की मैपिंग करने का दावा किया है? Researchers from which IIT have claimed to have done the first national level mapping of soil erosion. First option है आईआईटी मद्रास, सेकेंड ऑप्शन है आईआईटी दिल्ली, थर्ड ऑप्शन है आईआईटी गुवाहाटी, फोर्थ ऑप्शन है आईआईटी कानपुर।
जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number B, IIT Delhi. IIT Delhi के शोधकर्ताओं ने मिट्टी के कटाव की पहली राष्ट्रीय स्तर की मैपिंग करने का दावा किया है। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ लेते हैं। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी दिल्ली के शोधकर्ताओं ने मिट्टी के कटाव की देश की पहली राष्ट्रीय स्तर की मैपिंग करने का दावा किया है। आईआईटी दिल्ली के अधिकारियों के अनुसार इससे पहले मिट्टी की कटाव क्षमता का आकलन विशिष्ट क्षेत्रों या जलग्रहण क्षेत्रों में किया जाता था, लेकिन मिट्टी की कटाव क्षमता का राष्ट्रीय स्तर पर आकलन आवश्यक था। मिट्टी के कटाव की राष्ट्रीय स्तर पर मैपिंग का उद्देश्य उन विशिष्ट क्षेत्रों को उजागर करना है जहां मिट्टी के कटाव का खतरा सबसे अधिक है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन लिखा है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। National Hindi day is celebrated. First option है 11 सितंबर को, सेकेंड ऑप्शन है 12 सितंबर को, थर्ड ऑप्शन है 13 सितंबर को और फोर्थ ऑप्शन है 14 सितंबर को। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, national Hindi day is celebrated. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा ऑप्शन नंबर डी, 14 सितंबर को हम लोग राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाते हैं। चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट पढ़ेंगे हम लोग। 14 सितंबर हिंदी दिवस का दिन हर भारतीय के लिए गर्व का दिन है। पूरे देश के स्कूलों, कॉलेजों और सरकारी कार्यालयों में हिंदी दिवस बेहद उत्साह व जोश के साथ मनाया जा रहा है। हिंदी सिर्फ हमारी मातृभाषा ही नहीं बल्कि यह राष्ट्रीय अस्मिता और गौरव का प्रतीक है। यह हिंदी ही है जो देश के धर्म, जाति, भाषा, संस्कृति की विविधताओं के फासलों को खत्म कर देती है। हिंदी अलग-अलग क्षेत्रों की लोगों के लिए दिलों की दूरियों को मिटाती है और सभी को एकता के सूत्र में बांधे रखती है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का लास्ट क्वेश्चन हमारा लिखा है, किस राज्य ने कर्नाटक को हराकर पांचवी राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप जीती है? Which state has won the fifth national wheelchair rugby championship by defeating Karnataka? First option है तमिलनाडु, सेकेंड ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, थर्ड ऑप्शन है महाराष्ट्र, फोर्थ ऑप्शन है आंध्र प्रदेश। जल्दी से बताइएगा दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा।
इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वह है हमारा option number C Maharashtra. Maharashtra राज्य ने कर्नाटक को हराकर पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप जीती है। चलिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंटों को पढ़ते हैं। महाराष्ट्र ने पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 में कर्नाटक पर 31-10 के अंतिम स्कोर के साथ शानदार जीत हासिल करके चैंपियनशिप का खिताब जीता है। यह चैंपियनशिप जो 10 सितंबर से 11 सितंबर 2023 तक पुणे के बालेवाड़ी में हुई थी, तीव्र प्रतिस्पर्धा में चिन्हित थी और भारत में व्हीलचेयर रग्बी के प्रभावशाली विकास के लिए एक प्रमाण पत्र के रूप में कार्य किया था। ठीक है दोस्तों, आई होप आज के सभी क्वेश्चन आप लोगों को बहुत अच्छे लगे होंगे फ्रेंड्स, और सभी क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट पॉइंट भी अच्छे से समझ में आ गए होंगे और क्लास बहुत हेल्पफुल भी लगी होगी। अगर क्लास अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस क्लास को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, Mansistudychannel. Thank you दोस्तों।